Finyoedge पे लार्सन एंड टर्बो ने जो है अपना Q3 का रिजल्ट पोस्ट किया है और जो ब्रोकरेज फर्म्स वगैरह ने पहले बताया था कि लार्सन एंड टर्बो का कितना परसेंट जो है यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल सकता है Q3 result में, क्या पोस्ट कर सकता है लार्सन एंड टर्बो, उससे कहीं गुना ज़्यादा यहाँ पे जो है लार्सन एंड टर्बो ने अपना नेट प्रॉफिट वगैरह रेज किया है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग लार्सन एंड टर्बो का शेयर को लेकर समझेंगे और इसका जो Q3 का रिजल्ट है उसको लेके भी इंफॉर्मेशन थोड़ा बहुत देखने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हम लोग बहुत सारे इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं लार्सन एंड टर्बो के शेयर को लेके, उसके Q3 के रिजल्ट को लेके। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो हो सकता है। रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों वीडियो पे पूरा बने रहिए, कहीं स्किप मत कीजिए ताकि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल जाए। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। तो दोस्तों एल एंड टी जो है Q3 का रिजल्ट पोस्ट किया है, इसमें नेट प्रॉफिट जो हुआ है 24% ग्रोथ देखने को मिला है, जहां पे 2553 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है net profit Larsen and Toubro को। ये एक बहुत बड़ा जो है नेट प्रॉफिट लार्सन एंड टर्बो में देखने को मिला है। यहाँ पे चलिए समझते हैं क्या कहा जा रहा है। आप देख सकते हैं कि लार्सन एंड टर्बो जो है on January thirtieth reported a consolidated net profit of rupees 2553 crore for the December quarter of the financial year 2022 से लेके 2023। तो यहाँ पे जो है लार्सन एंड टर्बो ने जो ये रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जहाँ पे 2553 करोड़ का जो है नेट प्रॉफिट जंप देखने को मिला है। ये यहाँ पे 24% का जो है ग्रोथ देखने को मिला है। लास्ट ईयर का अगर इसी क्वार्टर का देखते हैं तो उसमें से जो है 24% यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला है, जंप देखने को मिला है। The revenue from operation zoomed to rupees 46,300 crore. Larsen and Toubro का जो ऑपरेशन बिजनेस ऑपरेशन है बिजनेस का, उसमें से देखेंगे तो 46,390 करोड़ का जो है जूम देखने को मिला है प्रॉफिट में, higher by 17% from the corresponding quarter. तो एक साल पहले इसी क्वार्टर का अगर आप देखते हैं तो बोल सकते हैं कि आ, या फिर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर का मतलब इसी क्वार्टर का देखते हैं तो उसमें से जो है ऑपरेशन का जो रेवेन्यू आया है ऑपरेशन लार्सन एंड टर्बो का, उसमें 17% का ग्रोथ देखने को मिला है, 46,390 करोड़ का जो यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला है। वही बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो ब्रोकरेज वगैरह है, ब्रोकर्स वगैरह ने जितना टारगेट प्राइस दिया था, टारगेट प्राइस नहीं माफ कीजिए, जो बताया था कि Q3 result में लार्सन एंड टर्बो का क्या हो सकता है, यहाँ पे रिजल्ट वगैरह क्या पोस्ट कर सकते हैं, वही, आ, उससे से जो है कहीं गुना ज़्यादा रिजल्ट यहाँ पे जो है पोस्ट करता हुआ देखने को मिल रहा है। The members are better than expected. According to a brokerage poll conducted by Moneycontrol, consolidated revenue for the third quarter of financial year 2023 was seen rising 5.2% sequentially and uh, 13.7% annually to rupees 44,972.85 crore. तो मनी
बात कर मेरे को, मेरे को जानता नहीं।
कंट्रोल से जो एक पुल किया गया था और रिजल्ट को लेके जो है बताया गया था, उसमें मनी कंट्रोल को लग रहा था कि जो फाइनेंशियल ईयर 2023 का रिजल्ट आएगा उसमें हो सकता है कि 5.2% के आसपास जो यहाँ पे राइज देखने को मिले क्वार्टरली, एंड यहाँ पे देखेंगे तो लगभग एनुअली जो है 13.7 परसेंट के आसपास जो यहाँ पे ग्रोथ देखने को, जंप देखने को मिल सकता है, जो कि 44,972.85 करोड़ के आसपास हो सकता है। कंपनी का यहाँ पे देख सकते हैं लार्सन एंड टर्बो का जो नेट प्रॉफिट है estimated to go by 13.7% on quarter on quarter and 23.4% year on year to rupees 2535 crore in the October December period. The strong performance was aided by improved in, uh, execution in the infrastructure project. तो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के चलते जो है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में एग्जीक्यूशन होने के वजह से लार्सन एंड टर्बो को ये बहुत बड़ा फायदा हुआ है। उसके रिजल्ट में भी एक अच्छा खासा पोस्ट जो है ग्रोथ देखने, जंप देखने को मिला है, ऐसा बताया जा रहा है। And continued growth momentum in the IT and T S portfolio. तो लार्सन एंड टर्बो का बोल सकते हैं कि दोस्तों रिजल्ट पोस्ट किया है जहां पे अच्छा खासा फायदा हुआ है कंपनी को। इंटरनेशनल रेवेन्यू की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि during the quarter at rupees seventeen thousand three hundred seventeen crore constitute thirteen thirty seven percent of the total revenue. तो इंटरनेशनल रेवेन्यू जो है उसमें से 17,317 करोड़ आया है लार्सन एंड टर्बो को, जहां पे 37% जो टोटल इसका रेवेन्यू है उसमें से ग्रोथ देखने को मिला है 37% उसका इंटरनेशनल रेवेन्यू। इंटरनेशनल रेवेन्यू जो है यहाँ पे एक बहुत बड़ा पार्ट किया है ग्रोथ में। At the group level L and T received orders worth rupees sixty thousand seven hundred ten crore during the quarter. तो इस क्वार्टर में जो है एल एंड टी की ओर से, लार्सन एंड टर्बो की ओर से बताया जा रहा है कि एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला था, जो अमाउंट था, जो अमाउंट था 60,710 करोड़ का during this quarter, registering a growth of 21% over the year ago period. इसके एक साल पहले इसी पीरियड का, इसी क्वार्टर का देखते हो तो जहां पे कंपनी का जो ग्रोथ हुआ था लार्सन एंड टर्बो का, वो उसमें 21% का ग्रोथ देखने को मिला था। Consolidate order book as of December twenty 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 two and was rupees three lakh eighty six, माफ कीजिए, three point eighty six lakh crore.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
जो आ, बोल सकते हैं कि जो प्रोजेक्ट का सेगमेंट है उसमें से आप देख सकते हैं कि the segment saw order inflows of rupees thirty two thousand five hundred thirty two crore thirty crore during the quarter, registering a growth of 28% year on year. EBITDA margin of the segment came in at 7%. तो लार्सन एंड टर्बो का जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है उस सेगमेंट से कंपनी को जो है यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि एक बहुत बड़ा जो है प्रोजेक्ट भी मिला था और thirty two thousand five hundred thirty crore का जो यहाँ पे एक ग्रोथ भी देखने को मिला है कंपनी का, जहाँ पे 28% ग्रोथ हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस में। एंड ईबीआईटीडीए दोस्तों 7% का यहाँ पे जो है ग्रोथ देखने को मिला इंफ्रास्ट्रक्चर के बिजनेस से। ऑर्डर बुक देखेंगे तो टू लाख सेवेंटी एट, माफ कीजिए, two point seventy eight lakh crore का है as on December thirty first twenty. तो बहुत बड़ा एक, आ, बोल सकते हैं कि यहाँ पे बहुत ही बढ़िया एक रिजल्ट जो है लार्सन एंड टर्बो ने यहाँ पे पोस्ट किया है। अभी बात करते हैं इसके शेयर का, समझते हैं यहाँ पे शेयर्स को लेके। तो दोस्तों यहाँ पे लार्सन एंड टर्बो का जो शेयर है उसमें देखते हैं तो 95% कह रहा है शेयर मार्केट के जो एनालिस्ट है, शेयर मार्केट के जो एनालिस्ट उसमें से 95% कह रहा है कि लार्सन एंड टर्बो के शेयर में बाई करके चल सकते हैं। होल्ड करने के लिए 0% एंड सेल करने के लिए 5%। बिल्कुल भी अभी यहाँ पे सेल नहीं करना चाहिए जो हमें लगता है। ज़्यादातर एनालिस्ट जो शेयर मार्केट को उन लोगों का मानना है कि लार्सन एंड टर्बो के शेयर में जो बाई करके चल सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड अभी यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों लार्सन एंड टर्बो का जो शेयर होल्डिंग का इंफॉर्मेशन है, तो आप देख सकते हैं सितंबर 2022 में जो रिटेल एंड अदर्स के पास स्टेक था 39.96% का, एंड यहाँ पे दिसंबर 2022 क्वार्टर में 39.45% का स्टेक देखने को मिल रहा है रिटेल एंड अदर्स के पास। तो रिटेल एंड अदर्स ने जो है स्टेक यहाँ पे थोड़ा कम किया है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 22.06% का स्टेक था सितंबर 2022 क्वार्टर में, दिसंबर 2022 क्वार्टर में फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 23.24% का स्टेक है। तो दोस्तों यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशन जो है स्टेक बढ़ा दिया है। Other institute, other domestic institution के पास 20.04% का स्टेक था, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन स्टेक यहाँ पे घटाया है 19.65% कर दिया। म्यूचुअल फंड के पास स्टेक था 17.94% का एंड म्यूचुअल फंड ने भी स्टेक यहाँ पे कम किया है थोड़ा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है फॉरेन इंस्टीट्यूशन जो है बहुत ही बढ़िया स्टेक उसका यहाँ पे बढ़ाया है। तो दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया शेयर लगता है हमें लार्सन एंड टर्बो, और जिस तरह से इसका बिजनेस का ग्रोथ हो रहा है इसके चलते हमें लगता है जरूर इस स्टॉक में जो है खरीदारी करके रख सकते हैं। एक टारगेट प्राइस यहाँ पे जरूर मेंटेन करना है और स्टॉप लॉस भी रखना है। तो अभी यहाँ पे देखेंगे तो लगभग जो है पचास सौ रुपए के आसपास भी एक टारगेट प्राइस रख के चल सकते हैं। हो सकता है कि बहुत ही जल्दी वो हिट हो जाए, इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं हम लोग कह रहे हैं आपको जो है लार्सन एंड टर्बो का शेयर खरीदना चाहिए। खुद से एक बार जरूर research कीजिए कोई भी शेयर खरीदने से पहले या बेचने से पहले। और दोस्तों आपको क्या लगता है लार्सन एंड टर्बो के शेयर को लेकर जरूर आप हमें comment करके बताइए। आशा करते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए।